बताया, लेकिन उनका ये कहना है कि युद्ध हम कर नहीं रहे हैं पाकिस्तान से, वो एक प्रॉक्सी वॉर छेड़ता है और ये लोग जो हमारे मरे वो तो सरहद पे भी नहीं, वो तो देश के अंदर सीमा के अंदर रोड से जा रहे थे, उस पर एक आतंकी हमले के जरिए क्षद्म युद्ध ये चल रहा है, उसमें हमारे बच्चे शहीद हो रहे हैं, ये कैसे रुकेगा?
देखिए, बात ऐसी है, मैं ज्यादा पीछे नहीं जाऊंगा, ज्यादा दूर नहीं जाऊंगा। मैं ये कहूंगा जो पिछले चार साल में, पांच साल में हमारी सरकार ने बहुत ऐसे काम प्रयास किया है। आपको याद होगा जब ये सरकार आई थी, उन्होंने आ, सभी नेताओं को अपने देश के, पाकिस्तान के भी नेता को यहाँ पर बुलाया था बातचीत करने के लिए। यहाँ के प्रधानमंत्री भी वहां पर गए थे उनसे बातचीत करने के लिए, जो आप आतंकवाद पर रोक डालिए, थाम, रोकथाम करिए। परंतु जब ये नहीं हुआ तो भारत युद्ध नहीं चाहता, भारत नहीं चाहता जो हमारे बच्चे, बेटे, भाई जाकर अपने देश में या सरहद पर जाकर शहीद हो जाएं। हम अमन चाहते हैं, हम शांति चाहते हैं। परंतु देखिए, गीता में भी कहा गया है, जो अगर कोई आपके ऊपर अत्याचार कर रहा है तो वहां भी धर्म युद्ध का एक प्रावधान है। और हमारे ऊपर अगर ऐसे अत्याचार होते रहेंगे पाकिस्तान से, तो अभी ये समय आ गया है जो उसका मुंहतोड़ जवाब देना चाहिए। और जब ये जवाब दिया जाएगा तो उसके बाद ही मेरे विचार से शांति बहाल होगी, उसी के बाद अमन आएगा। और जो इनका सवाल है, ऐसे फिर ये जो प्रॉक्सी वॉर चल रहा है, जो पाकिस्तान में कहा गया जुल्फिकार अली भुट्टो ने, जो हम भारत को थाउजेंड कट से हम उसको ब्लीड करेंगे और अंदरूनी तरीके से हम इसको खोखला करेंगे, वो सब हम उसके बाद इसको खत्म कर पाएंगे। यही हमारी मंशा है, यही मेरे विचार से पूरे देश चाहता है। युद्ध ना हो, पर अगर युद्ध जरूरी है तो युद्ध के बाद एकदम अमन शांति कायम हो जाए यहां पर।
ठीक है।